हाँ जी, क्या हाल है? ठीक है दोस्तों, कॉन्ग्रेचुलेसन आप बोल सकते हो मुझे, क्योंकि मेरे पास है एक ब्रांड न्यू मैक्सी स्कूटर। इसको मैंने नया परचेस किया है गोरखपुर से, आयुष सॉरी आयुष Suzuki करके एक उधर है शोरूम, वहाँ से, रचित अस्पताल के सामने, वहाँ से मैंने इसको परचेस किया है। कल मैं इसको लेके आया था, कल बारिश हो रही थी, इसके लिए मैं इसको इसका वीडियो बना नहीं पाया। आ, तो और जो गोरखपुर से मैं इसको चला के लेके आया हूँ, रास्ते बहुत ख़राब है गोरखपुर से बड़हलगंज तक के। रास्ता मतलब सड़क जो है वो बन रही है और कई सालों से बन ही रही है। उसकी स्पीड इतनी तेज़ है कि अपने बच्चे भी जवान होकर यही कहेंगे कि सड़क बन रही है। शायद अपने नातियों पनातियों के पास ये मौका हो कि वो कह सके कि हाँ रास्ता बन गया है, शायद जो उसकी स्पीड है। इतना देर तो मेट्रो बनाने में नहीं लगा यूपी में। खैर, तो बात करें इस स्कूटर के बारे में, तो ये एक फुल्ली मैक्सी स्कूटर है। मैक्सी स्कूटर ही लोग इसको कहते हैं। हालांकि दूसरा मैक्सी स्कूटर अभी किसी भी कंपनी ने लॉन्च नहीं किया है। ओनली Suzuki ने एक मैक्सी स्कूटर इसको कौन से सन में लॉन्च किया था मुझे पता नहीं है, बट इस समय मुझे पता चला कि हाँ ऐसा भी कुछ है। मैक्सी स्कूटर अपेरिलिया नाम की एक कंपनी है, वो भी बेचती है इंडिया में मैक्सी स्कूटर। और इससे अच्छे भी मैक्सी स्कूटर हैं, बट वो इंडिया में लॉन्च नहीं हुए हैं। जिनके पास पैसा है वो बाहर से मंगा लेते हैं, ठीक है। इंडिया में लॉन्च दो ही कंपनियों ने अभी तक मैक्सी स्कूटर लॉन्च किए हैं, एक Suzuki ने और दूसरी अप्रिलिया करके एक कंपनी है। लेकिन वो कंपनी सिर्फ दिल्ली और बम्बई में बिजनेस करती है। आ, शायद पटना में भी उसका एक शोरूम है, लखनऊ में भी है, लेकिन सिर्फ शहरों में, देहात में वो नहीं मिलता है। आप शहरों से लेकर भी आएंगे तो उसका पार्ट्स इधर नहीं मिलेगा। Suzuki एक नामी कंपनी है, हो सकता है इसका पार्ट मिल जाए, जब ज़रूरत पड़ेगी तो ढूंढ के एक बार ट्राई कर लेंगे। ओके, तो इसके पहले जो मेरे पास स्कूटर था वो भी स्कूटर ही था, सॉरी Scooty था, आ, हीरो का प्लेजर था मेरे पास। आ, वो इतना मज़ा नहीं आता था उसको चलाने में जितना मज़ा भैया इसको आता है। ये मतलब यार लुक वाइज भी ना, आप सामने से अगर आप इसको देखेंगे ना, जिन्होंने कभी नहीं देखा है वो जल्दी से अगर देखे तो उनको पता नहीं चलेगा कि ये स्कूटर है।
हाँ, जो चलाते हैं यानी जिन्होंने देखा है वो समझ जाएंगे, बट जो पहली बार देखेंगे वो थोड़ा ज़रूर सोचेंगे भाई क्या है ये। जब साइड में जाएंगे तो आपको पता चलेगा कि हाँ ये Scooter है, या फिर पीछे से देखेंगे तब आपको ऐसा लगेगा कि ये Scooter है। सामने से तो ये बिल्कुल Scooter जैसा नहीं लगता है। ये जो Scooter है इसका नाम है Suzuki Burgman Street 125, 125 सीसी का इसके अंदर इंजन है और वाकई में काम भी उसी तरह का करता है। स्पीड भैया एकदम टॉप क्लास का है इसमें। आ, मेरे मेरा जो पहले वाला Scooty था आ, उसका फुल एक्सलेटर जब आप लेते हैं ना तो वो मुश्किल से 95 या 90 तक ही जाता था, और वो भी उतना जाने के लिए भी बहुत ज़्यादा समय लगाता था, 20 से 21 सेकंड लग जाते थे उसको 95 तक पहुंचने के लिए। लेकिन ये जो Scooter है ना भैया, इसको आप अगर फुल एक्सीलेटर लेते हैं, सड़क अच्छी है तो ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े तीन से चार सेकंड के अंदर में ये आपको 100 की स्पीड में पहुंचा देता है। और मैंने जब इसको गोरखपुर से लेके आ रहा था, मैंने ट्राई भी किया, इसका स्पीड बहुत ज़्यादा स्पीड है इसकी। लगभग जितने भी Scooter हैं अभी तक इंडिया में, जो हाई लेवल के हैं उनका पता नहीं, लेकिन इसके लेवल में जितने भी हैं उसमें सबसे बेस्ट मुझे यही लगा। जब मैंने प्लान कर रहा था Scooter लेने के लिए तो लोगों ने मुझे बहुत सारे Scooter सजेस्ट किए थे, जैसे कि होंडा का ग्राजिया या फिर टीवीएस का एंटॉर्क और ये तीसरा ये। तो उन तीनों को मैंने देखा, लेकिन तीनों में से सबसे बेस्ट मुझे यही लगा, क्योंकि भैया इस पर जब आप बैठेंगे ना तो ये आपको एक सुपर बाइक का फील देता है। ऐसा लगता है कि हाँ भाई आ, किसी सुपर बाइक पर बैठे हैं, ऐसा लगता है, फील आता है ऐसा देखने में। और देखने के लिए भी ये लुक वाइज भी काफ़ी खूबसूरत है Scooter है, बहुत बढ़िया लगता है। एक चीज़ और कि अगर आपके मन में भी ये ख्याल आ रहा है कि मैं भी ऐसा ही कुछ Scooter ख़रीदूँगा, तो अगर आप ये लेने की सोचेंगे ना जब भी, तो आप एक चीज़ और सोच लेना कि इसकी जो बॉडी है ना वो फुल्ली प्लास्टिक है। कहीं पर भी अगर गिर भीड़ गया ना भाई तो फिर आपकी जेब पर बहुत महंगा पड़ सकता है, क्योंकि इसके जो ये जो जो भी पार्ट्स डैमेज होंगे उसको बदलने के लिए आपको नाक से चना चबाना पड़ेगा, या तो फिर आपको Suzuki के शोरूम पर ही, सॉरी Suzuki के सर्विस स्टेशन पर ही आपको इसके पार्ट मिल सकते हैं। अगर आप देहात में रहते हैं तो फिर तो भैया आप भूल ही जाओ, चेंज तो शायद ही हो पाएगा। शहर में आप हैं तो हाँ उधर Suzuki का ज़्यादा सर्विस स्टेशन होता है तो हो सकता है उधर मिल जाए और आप उसको चेंज करा पाएँ। ये जो Scooter है ये है Suzuki का Burgman 125 125 सीसी का इंजन है इसके अंदर। Burgman इसका नाम है, लेकिन अगर आप सामने से देखेंगे तो ये Burgman नहीं बल्कि बर्धमैन लगता है, बिल्कुल बरद जैसा है, मोटा। अब कुछ लोग सोचेंगे कि जब मैंने इतने पैसे खर्च किए हैं तो Scooter ही क्यों, बाइक भी मैं ले सकता था और इतने पैसे में अच्छे खासे बाइक मिल जाते मुझे। तो भैया देखो क्या है ना कि मुझे पहली बात तो ये बाइक चलाने नहीं आती है, आ, दूसरी बात यह है कि बाइक पर बैठने पर मुझे डर लगता है, कोई दूसरा कोई चला रहा तो भी डर लगता है, मैं पीछे बैठता हूँ तो भी डर लगता है। सामने से मैं तो कभी चलाया नहीं हूँ, पीछे बैठ के मुझे डर लगता है तो चलाऊँ क्या मैं। डर इसलिए लगता है कि एक बार ज़बरदस्त एक्सीडेंट हो चुका है अपना उस पर बैठ करके, इसके लिए मुझे बैठने पर डर लगता है। जब मेरा एक्सीडेंट हुआ तो मैं नहीं चला रहा था, कोई दूसरा चला रहा था, तब से मुझे उस पर बैठने के लिए डर लगता है। तो मैं इसके पहले भी Scooter ही चला रहा था, वो Scooty था हीरो का प्लेजर। अब मैं Scooter लेकर आया हूँ उसको बदल करके। Suzuki इसको Scooty नहीं बल्कि Scooter कहता है, ये जेंट्स के लिए बनाया गया है। हालांकि लेडीज़ तो जहाज़ भी चला लेती हैं तो इसको तो चला ही लेंगी, तो वो चला लेंगी वो अलग बात है, Scooty भी तो मर्द चलाते हैं ना, तो कोई भी चला सकता है, बट स्पेशली ये मर्द के लिए बनाया गया है, जेंट्स के लिए बनाया गया है, तो इसको Scooter कहता है Suzuki. मुझे क्या है ना, बहुत लंबा लंबा टूर करना पड़ता है, ज़्यादा दूर दूर तक मुझे जाना पड़ता है, तो मेरा जो Scooter था वो बहुत लेट हो जाता था उससे मैं, तो इससे क्या है थोड़ा जल्दी पहुंचेंगे, जल्दी आ जाएंगे। पहले मुझे टी वी एस का एंटॉर्क मुझे अच्छा लग रहा था जब तक मैंने इसको नहीं देखा था। टी वी एस का एंटॉर्क भी मुझे बढ़िया लग रहा था। तो जब मैंने इसको देखा तो भैया एंटॉर्क इसके सामने कहीं पर भी नहीं टिकता है। हाँ, कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो उसमें ज़्यादा हैं, इसमें फीचर में तो इसमें कुछ भी नहीं है। ये Scooter जो है ना, ये दो वेरिएंट में आता है। फर्स्ट ये जो मैंने लिया है ये सादा है, इसमें कोई ख़ास फीचर नहीं है। आ, इसका जो सेकंड वेरिएंट आता है वो ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है, उसे आप अपने मोबाइल से ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन वो जो फीचर मुझे यूजलेस लगा, बेकार लगा, फोकट का उसका चार पाँच हज़ार रुपये क्यों देना, क्योंकि इसमें ब्लूटूथ लगा के आपको क्या करना है भाई साहब, कौन सा जंग जीत लेना है, क्या ही कर लोगे उसमें आप, है ना। कोई मोबाइल तो है ही नहीं कि आप उसमें इंटरनेट चला लोगे। ब्लूटूथ अगर उससे आप कनेक्ट करके आप ज़्यादा से ज़्यादा लोकेशन चेक कर सकते हो कि मेरी गाड़ी कहाँ खड़ी है, अपने मोबाइल में चेक कर सकते हो आप। बस इसे ज़्यादा कुछ खास मुझे लगा नहीं कि उससे आप कुछ ज़्यादा कर सकते हो, इसके लिए मैंने सोचा सादा ही सही रहेगा, तो मैंने सादा ही उठा लेके आया। अब बात करें इसकी प्राइस की, तो आपको गाड़ी देखकर लग रहा होगा कि बहुत भारी भरकम इसका प्राइस होगा, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। इसका प्राइस है अंठानवे हज़ार पाँच सौ सिक्सटी नाइन रुपये का, आ, कुल मिला करके डेढ़ हज़ार रुपये कम एक लाख में। आ, वो भी वहाँ तक जाने के लिए तो आपको खर्चा पानी में खर्चा हो ही जाता है, तो मतलब एक लाख रुपए आप पकड़ के चलो कि अगर आपकी जेब में एक लाख रुपए है तो आप इसको ख़रीद सकते हो, क्योंकि भैया शोरूम जाने के लिए भाड़ा भी लगता है, वापस आने के लिए भी लगता है, तो वो सब आप पकड़ेंगे तो आपको एक लाख रुपए में ये गाड़ी मिलेगी। बात करें इसके माइलेज की तो माइलेज फ़िलहाल तो ठीक ठाक है, बाद में देखेंगे क्या होता है। ठीक ठाक बोले तो अब बिल्कुल आपको स्प्लेंडर जैसा तो इसमें मिलेगा नहीं, क्योंकि ये भारी बंदा है तो भारी खाना खाएगा, ठीक है। तो ये फिर भी आपको चालीस बयालीस या पैंतालीस तक आपको इसका माइलेज मिल जाएगा। अगर आप एक अच्छे अच्छा से इसको चलाएंगे, लाइक नॉर्मल स्पीड में चालीस पैंतालीस की स्पीड में अगर आप इसको चलाएंगे तो ये आपको बहुत ही बढ़िया देगी, कम से कम पचास तक भी ये जाएगा। लेकिन अगर आप स्पीड के ज़्यादा शौकीन हैं, एक ही बार में एक्सीलेटर बम, तब तो ये भैया पीना शुरू कर देगा और मुश्किल से आपको पैंतीस से ज़्यादा एवरेज नहीं मिलेगा। तो अगर आप ये गाड़ी कभी लेने का इरादा करें आपका, तो एक चीज़ याद रखना कि ये पूरी प्लास्टिक है, ठीक है। मेटल का सिर्फ इसका ये जो है ना, आ, क्या बोलते हैं इसका व्हील गार्ड, यही सिर्फ एक मेटल का है, वो भी फ्रंट का, बैक का नहीं है, बैक का प्लास्टिक का ही है। तो ये याद रखना कि ये प्लास्टिक है, एक बार गिरी या एक बार कहीं लड़े, हालांकि एक बार में तो टूटेगा नहीं, इतना भी कमज़ोर नहीं है ये, आपकी बॉडी टूट जाएगी, ये नहीं टूटेगा, ठीक है, थोड़ा मजबूत है। बट अगर टूट गया तो फिर भैया आपकी जेब के लिए थोड़ा सा महंगा पड़ेगा। तो बस इसके बारे में मैं ज़्यादा कुछ बताऊंगा नहीं, क्योंकि मुझे खुद ही पता नहीं है, मैंने जो ऊपर से देखा वो मैंने बता दिया। हाँ, कुछ दिन चलाऊंगा, उसके बाद इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्या अच्छी बातें हैं, क्या बुरी बातें हैं। हाँ, एक बात मैं इसका बता दूं, नेगेटिव पॉइंट जो है ना इसका, मैं आपको बता दूं कि इसका जो पीछे वाला व्हील है ना, पीछे का जो टायर है वो छोटा है, दस इंच का, वो भी आप ध्यान रखना अगर आप ख़रीदना चाहते हो तो। ये इसका वीक पॉइंट है, बाकी सब कुछ ठीक है। अगर आपको इसके बारे में कुछ और भी जानकारी चाहिए तो मैं दो चार दिन जब इसको चला लूँगा तो थोड़ा पता चलेगा कि गाड़ी कैसी है। तो अगर आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करते हैं तो आप मुझसे पूछेंगे तो मैं ज़रूर आपको इसके बारे में बता दूंगा। तो अगर आप ये गाड़ी लेना चाहते हैं तो आ, मिलते हैं अगली वीडियो में। आ, आप सोच रहे होंगे कि मैं दिख क्यों नहीं रहा हूँ, दिख इसलिए नहीं रहा हूँ क्योंकि लाइट चली गई है। हमारे यहाँ लाइट की बड़ी दिक्कत है, कई दिनों से पत्थर पड़ रहे हैं, बारिश हो रही है, कोरोना अलग से पिछवाड़ा मार रहा है। तो ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।